राधे राधे दोस्तों, नमस्ते। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सभी एकदम बढ़िया होंगे, मज़े में होंगे और खुश होंगे। और आप सभी को मेरा प्रणाम और जो भी हमसे छोटे हैं उनको ढेर सारा प्यार। तो चलिए वीडियो में आगे बने रहिएगा और वीडियो अगर थोड़ी सी भी पसंद आती है ना तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा वीडियो को और चैनल पे जो भी नए आते हैं सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो में आगे बने रहिएगा और अभी टाइम हो रहा है दोपहर का तो और बना रहे हैं हम खाना बनाने की तैयारी कर रहे हैं। और सुबह में ना ये ड्यूटी से आते वक्त देखिए ये ताज़ी ताज़ी एकदम पालक और ये पुदीना और ये धनिया की पत्ती ये लेकर आए थे और एकदम ही ताज़ी है, फ्रेश है और ये पालक भी है। तो धनिया की पत्ती और पुदीना देखकर ना बिरयानी बनाने का मन हो गया क्योंकि बच्चों का भी मन हो रहा था बनाने का। और संक्रांति में ना अभी यहाँ पे सभी लोग बिरयानी बनाते ही हैं तो उन लोगों के घर से जो मतलब महक आ रही थी ना बिरयानी की, बच्चों का ना बहुत एकदम खाने का मन कर रहा था। तो अभी धनिया की पत्ती और पुदीना आ ही गई है तो सोचे चलो बना लेते हैं। और बिना धनिया पत्ते और पुदीने की ना ये बिरयानी अच्छी नहीं लगती है, धनिया की पत्ती और पुदीना इसमें जाती ही है। तो चलिए बनाते हैं। और ये प्याज ले लिए हैं और टमाटर, हरी मिर्च जो भी इसमें लगना चाहिए वो सब काट के रख लिए हैं। और चार बड़े साइज़ का प्याज लिए थे और पाँच टमाटर लिए थे। चढ़ा दिए हैं कुकर और कुकर में डाल लेंगे थोड़ा सा घी। बिरयानी में ना घी जाता ही है, घी से एक अच्छा सा टेस्ट आता है बिरयानी में। और डालेंगे थोड़ा सा रिफाइन तेल, सरसों का तेल नहीं डाल रहे हैं। तो थोड़ा सा घी डाल दिए और थोड़ा सा रिफाइन तेल। और ये देखिए कुछ खड़े मसाले लिए हैं, थोड़े से दो हरी इलायची है और तीन लौंग है और ये दालचीनी है और एक ये ना फूल चक्री है। और थोड़ा सा जीरा डाल दिए सबसे फर्स्ट में, एक ये फूल चक्री है देखिए। और बड़ी इलायची, काली मिर्च वो सब भी ले सकते हैं, लेकिन हम नहीं डाल रहे हैं, बहुत ज़्यादा मसाला मसाला हो जाएगा तो थोड़ा सा कम मसाले से ही बना रहे हैं। और तेज़ पत्ता वो भी डाल सकते हैं इसमें। तो मसाला अच्छे से खड़े मसाले हल्का सा पक गया है, ज़्यादा जलाना नहीं है खड़े मसाले को। उसके बाद हल्का सा पक गया है तो डाल दिए हैं इसमें ये लंबा कटा हुआ प्याज। और एकदम ना सिंपल वाला बना रहे हैं, दम वाला बिरयानी वो सब नहीं बना रहे हैं, एकदम कोई ताम झाम नहीं, फटाफट कुकर में बनकर ये तैयार हो जाएगा। बस सिर्फ सब्जी काटने में जो टाइम लगता है बस उतना सा ही। तो प्याज देखिए आधा भून कर तैयार हो गया है तो ये लहसुन को ना कूट कर डाल दिए हैं। और इसमें ना अदरक भी डाल सकते हैं, लहसुन अदरक का पेस्ट, लेकिन मेरे पास ना अदरक नहीं था तो हम सिर्फ लहसुन ही डाले हैं। और दो हरी मिर्च ऐसे बीच से काट के वो भी डाल दिए इसमें। और प्याज जब एकदम पूरा ब्राउन होकर भुना गया है तो अब इसमें डाल दिए हैं ये टमाटर। और टमाटर को भी ना अच्छे से भून लेना है ताकि टमाटर पूरा एकदम गल जाए। और अभी यहाँ पर ना मसाले वगैरह नहीं डाले हैं। और ये चावल देखिए, ये बिरयानी राइस है तो इसी से बना रहे हैं। नॉर्मल राइस से भी बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये मेरे पास था बिरयानी बनाने के लिए ही लेकर आए थे तो हम वही डाल रहे हैं इसमें। और नहीं रहता है तो हम नॉर्मल जो रेगुलर जिससे चावल बनाते हैं उससे भी बना लेते हैं, अच्छा टेस्ट आता है।
तो चावल को भी धो के डाल दिए हैं इसमें और अच्छे से चला लिए हैं और इसी गिलास से ना हम तीन गिलास चावल लिए थे तो इसी का दो गुना पानी डाले हैं मतलब एक एक गुना तीन गिलास चावल था तो छः गिलास पानी डाले हैं बस। और ये देखिए ये बिरयानी का मसाला है जिससे कि अच्छा सा टेस्ट आएगा। तो इसे ना डेढ़ चम्मच हम डाल दिए हैं ये बिरयानी मसाला। और इसीलिए खड़े मसाले थोड़ा सा कम ही डालें और उसके बाद स्वाद के अनुसार नमक डाल दिए और ये धनिया की पत्ती और पुदीना ये डाल दिए हैं, थोड़ा सा ज़्यादा करके ही डाले हैं। और सभी को ना डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे और नमक अपना स्वाद के अनुसार अच्छे से डाल लें यहीं पे। और मिर्च पाउडर वगैरह नहीं डाले हैं, इसी मसाले से ना अच्छा सा तीखापन इसमें आ जाएगा। और बस ढक्कन लगा दिए, सारा मसाला को अच्छे से मिक्स करके एक बॉयल आने तक रहा, उसके बाद ढक्कन लगा दिए कुकर का। और देखिए मेरा एक सीटी लग भी गया है और तब तक जो भी बर्तन वगैरह था वो सब भी धो लिए और बिरयानी भी बनकर मेरा हो गया है तैयार। गैस कर देंगे बंद। कुकर को कर देंगे साइड, इसको ठंडा होने छोड़ेंगे अभी दस पंद्रह मिनट के करीब और तब तक इसके साथ खाने के लिए बना लेते हैं ये दही का रायता। रायता क्या इसको इधर ना कचाम्बर बोलते हैं तो वही इसको थोड़ा सा ना पतला ही रखते हैं, ज़्यादा गाढ़ा नहीं। तो ये दही को अच्छे से फेंट लिए हैं और इसमें डाल दिए हैं कटा हुआ प्याज थोड़ा सा ही और एक हरी मिर्च और ये धनिया की पत्ती। ये तीनों चीज़ें डाल के ना अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे और ये बनकर हो गया कचम्बर तैयार। कचम्बर रायता जो भी बोलिए, यहाँ पे तेलुगु में इसको कचम्बर ही बोलते हैं सभी लोग, तो वही आदत पड़ गया है बोलने का। और पंद्रह मिनट के करीब ना इसको छोड़ दिए थे, इसका सारा गैस कुकर का निकल गया, तब इसका खोले हैं ढक्कन। और देखिए पककर कितने अच्छे से हो गया है तैयार और पानी ना एकदम ही बराबर इसमें पड़ा था, नहीं ज़्यादा नहीं कम। और अभी ना थोड़ा सा गर्म है तो ध्यान रखना है, नहीं तो चावल टूटने लगेगा। और हल्का सा ठंडा होगा ना, जैसे इसका भाप सब निकल जाएगा तो अपने आप दाना अलग अलग होने लगेगा। तो ये देखिए एकदम सिंपल वाला कुकर में बनने वाली झटपट सी बिरयानी हो गई है बनकर तैयार। और खाने में भी एकदम ही टेस्टी और खूब ज़्यादा इसमें मसाला भी नहीं पड़ा है, कम ही मसाले में ही बनकर तैयार हुआ है। तो यही था हमारा आज का वीडियो, कैसा लगा कमेंट में बताइएगा। मिलते हैं फिर से, बाय बाय, राधे राधे।